हुआ हेलो फ्रेंज वेल्कम बैक तो आर यूट्यूब चैनल तो आज हम एरो बार की कंटेक्स्ट में बात करने वाले हैं स्टोक हीरो होक जो पुराने मोडल होते थे उनके साथ एक एरो बार अपने को मिलता था उसी स्टोक एरो बार को नई शेप देने के लिए मैंने उसे मोडिफाई कर दिया तो उसका परसेजाज आपको मैं दिखाने वाला हूं जैसा कि आप यहां देख सकते हैं यह अब एक न कटवा दिया को कटवा के जो हमें बार मिली है वह दिया आप देख सकते हैं दो एकदम सिंपल नई मोडन टाइप की एरो बार्स यहां अपने को मिल गई है इसको कटवाने के पिछे जो एक मेरा में रिजन तो यही था कि इससे लुग काफी एनेंस हो जाता है बाई का उप पर से स्पीड स्पीड तो काफी ज्यादा बढ़ जाएगी जो आप आने वाली वीडियों में देखी लेंगे अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा इसे काफी हेल्प दिलती है अगर नई वीडियो बताने के लि में जानते हैं कि यह साती हैं के अंदर kayak हो जके इसा अरोबार मेंन फायदा यह है कि आपको से कम टाइम में कान कर सके हैं क्यों कि एसमें क्या होता है सब्सक्राइब तो आपको पताई है स्पीड तो अपने बड़ी जानी है और यह तो देख सकते हैं कि जैसे यह बाइक है इसके अंदर स्टोक क्रेंग सेट लगा हुआ है तो इसके बावजूद भी आराम से फोटी टच कर जाती है बिना किसी दिक्कत के जहां तक लुक्स की बात है तो लुक्स तो आप देख सकते हैं खतर नाख लगती है दिखने के अंदर और पोस्चर के अंदर तो कुछ औरी बात है देखने में बड़ा कमा लगता है अब देखिए यहां फरक अपने को फरक पड़ता है कि जितने पैडलिंग मेरे को करनी प्रेस करने के लिए ज्यादा लगते हैं लेकिन जसे आप इसे चलाता है ना तो इसको चलाना यार बहुत ही मुश्किल काम था मैंने यानि 20 किलमेटर के कोई जब राइड की थे ना जो मेरे को ही पता है मैंने वह राइड कैसे की थी बहुत जो और लगता है इसके अंदर जिन भाइयों को यह कोईशन रहता है कि हमको गेर लगाने हैं तो गेर लगाने से पहले मां उनको एक ही सला देना चाहूंगा कि यार अपना पहले चेंडरींग अपक्रेड करो तब ही आपकी स्पीड बढ़ेगी एकर वरना बिना चेंडरींग अगर आपके उसमें लगान नहीं चाहिए तभी वो रेशो बनेगा और तभी आपकी स्पीड ज़्यादा हो पाएगी और जानतक यार पार्ट की बात है तो गेर वगेरा के जो पार्ट से आप ओनलाइन भी ले सकते हैं मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिये होई है वीडियो के अंदर इस वीडियो तो अगर आप पंजाब से हो तो आपको शाहिए 300 रुपे मिल जाए 300 में ना मिलके अगर आप साउथ में रहते हैं शाहिए आपको जार रुपे तक भी मिल जाए क्योंकि ऐसा मैंने देखा है इसका प्राइस बहुत करता है लेकिन यह अकेला ऐसा अप्रेड है जो पूरी स साथ में लगवा सकते हैं 60 विद्गेर बहुत ही अच्छा कॉंबिनेशन है इस बाइक के लिए साइक काफी अच्छी चलती है स्पीड भी काफी अच्छी रहती है एक अगर हमें एवरेज की बात करें तो तो जैसा कि आप यहां देख सकते हैं कि हमने साइकल स्विच कर ली चाहि तो से लुक्स के मामले काफी अच्छी लगती है बाकी पॉस्चर के मामले में बस यह अपने फर्क में दागे अपना इलबो रेस्ट है को इसके अपने को पैडिंग में जाते है उसके पैडिंग नहीं है तो उसको हैंडल पर रखके चलाना पड़ता है लेकिन वैसे ही फरक है जो एक गेर कॉमिनेशन आपको दे सकता है अगर आपको एक दम बिलकूल प्लेन टेरन के उपर चलानी है और अगर आपको स्पीड चाहिए तो आप लोंगर डिस्टेंस एजीली कवर करना चाहते हैं तो और आली में आपको मैं बताना चाहूंगा कि इस को गेर कॉम कॉमिनेशन है गेर लगवा तो कम मिनिममं 52 के साथ जाना है आपको सिंगल यानि जिस्टो कॉमिनेशन है उसके साथ मैं आपको सेजेस्ट नहीं करूंगा तो आज के लिए बस कुछ इतना ही कुछ था एरो बार की परफोर्मेंस काफी अच्छी है अगर आपके पास है तो से जरूर लगाएं अगर आप उसे छोटा करके लगाना चाहते हैं तो भी अच्छा है लेकिन अगर आप भी उसकरना चाहते हैं तो वह भी अच्छा चलता है थैंक यू अरुझ है अ अ अ झाल झाल